Hello my dear friends, a very warm welcome to our series of current affairs cut short. दोस्तों, जो आज का हमने साइंस का टॉपिक लिया है ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है और एनिमल डिजीज से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। तो आपके सामने आज का सवाल है that is Lapinized CSF vaccine recently seen in news is, ठीक है। तो Lapinized CSF vaccine recently seen in news is, A option है पहला आपके पास a syphilis vaccine, a hog cholera vaccine, a hanta virus vaccine for pigs, a vaccine for rabbit haemorrhagic diseases. तो ध्यान दीजिए, आपको अटेम्प्ट करना है। और दोस्तों एक चीज समझना, ये सवाल बहुत फैक्चुअल है, ठीक है, बहुत फैक्चुअल है। अगर आपको आता है तो वेल एंड गुड, ठीक है, नहीं आता है तो प्लीज इसको आप मेन यूपीएससी के एग्जाम में छोड़ सकते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं पर्सनली बोलूंगा कि आप एक बार अटेम्प्ट करो, एटलीस्ट आप साइंस बैकग्राउंड से हो तो आपको बनता है अटेम्प्ट करना। क्यों? क्योंकि आपको लैपिनाइज्ड सीएसएफ से कुछ तो गेस मारते बनेगा, ठीक है, कुछ तो सोच पाओगे, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं, देखते हैं कि एक्चुअली में सीएसएफ, लैपिनाइज्ड, इन सब का मीनिंग क्या है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट में बता दूं, ICAR एंड इसके अंडर एक इंस्टीट्यूट है इज्जत नगर यूपी में, IVRI, Indian Veterinary Research Institute. दोस्तों बहुत प्रीमियर इंस्टीट्यूट है वेटनरी साइंसेस के लिए and it's very doing very marvellous work, ठीक है। इसने क्या किया, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर किया है। क्या किया है? टेक्नोलॉजी ट्रांसफर किया है। किसके लिए? दो डिजीजेस के लिए। दो डिजीजेस के लिए टेक्नोलॉजी ट्रांसफर किया है। कौन कौन से डिजीज हैं दोस्तों? CSF, that is classical swine fever, ठीक है, classical swine fever and sheep pox vaccine. कौन सी कंपनी को किया है दोस्तों, एक बात समझना, ये मेसर्स हेस्टर बायोसाइंसेस को किया है इन्होंने। और इसके बीच में मीडिएट किसने किया है दोस्तों, तो mediator is Agri Innovate India Limited. जैसे अगर मैं बताऊं आपको तो इसरो के बीच में एनएसआईएल है, ठीक है, एनएसआईएल है, एंट्रिक्स है। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग क्या खुद ही प्राइवेटाइज, खुद ही प्रोडक्शन कर रहे हैं क्या? नहीं, they are trying to help private companies to take up the technology from ISRO and scale it on commercial level, ठीक है। तो ये क्या कर रहे हैं, एड कर रहे हैं। तो वैसे ही कहीं ना कहीं मीडिएटर का रोल कौन प्ले कर रहा है, एग्री इनोवेट इंडिया लिमिटेड, जो कि ICAR IVRI से टेक्नोलॉजी ले रहा है और किसको दे रहा है, हेस्टर बायो साइंसेस को टेक्नोलॉजी दे रहा है। अब किसकी टेक्नोलॉजी है दोस्तों, तो वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी है। कौन सी दो वैक्सीन है, तो पहली है आपका सीएसएफ से रिलेटेड वैक्सीन है और दूसरा है शीप पॉक्स वैक्सीन है। कौन सी है, शीप पॉक्स वैक्सीन है, ठीक है। अब देखो क्लासिकल स्वाइन फीवर वैक्सीन, ठीक है, स्वाइन का मतलब क्या होता है दोस्तों, स्वाइन कहीं भी आ जाए तो इट इज पिग, ठीक है, इंग्लिश में गाली भी होती है स्वाइन, ठीक है, तो बिल्कुल दैट इज पिग। ध्यान रखना स्वाइन कहीं भी आ रहा है तो that is related to pig कहीं ना कहीं, ठीक है। तो सीएसएफ आपको देख करके समझ में आएगा इट इज पिग। और पिग को ही दूसरे नाम क्या बोलते हैं, हॉग बोलते हैं, एच ओ जी, हॉग, ठीक है, पी पिग और हॉग। तो आई होप आपको समझ में आ रही है चीजें।
ग्रेट। अब देखो disease is controlled by lyaphilized CSF vaccine, ठीक है। अब लैपिनाइज का मतलब क्या होता है दोस्तों, तो एक बात समझना कि बहुत सारे रैबिट्स को मार करके ये वैक्सीन निकाली जाती थी और उसके बाद फिर हम उनको इंड्यूस करते थे अपने पिग्स में। क्यों? क्योंकि देखो दोस्तों, पिग जो है they are more valuable to us than rabbits, ठीक है। तो रैबिट्स में हम इंजेक्ट करते थे और पिग्स में देते थे। बट ये बताओ कि ये किस हद तक वैलिड है कि आप एक जानवर को बचाने के लिए, अपने फूड को बचाने के लिए किसी दूसरे जानवर की जान ले रहे हो और वो भी बहुतायत में ले रहे हो। बहुत सारे रैबिट्स को मार करके हम ये वैक्सीन निकालते थे, ठीक है। तो उसमें क्या करते थे बेसिकली एक तरह से कि एक अलग तरह का स्ट्रेन प्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। तो अब जो है IVRI ने इसको मोर ह्यूमेन प्रोसेस बनाया है। कैसे? इन्होंने क्या किया, एक सेल कल्चर डेवलप किया है CSF vaccine का, यूजिंग जो फॉरेन स्ट्रेन था उसको लेकर के आए हैं, जो कि मतलब आपके रैबिट्स में डाल डाल के हम डेवलप कर रहे थे, ठीक है। उसको एक सेल कल्चर पे ग्रो किया है और उसको मास प्रोड्यूस करना चालू कर दिया है, ठीक है। तो ये जो टेक्नोलॉजी है ये ध्यान रखना कि 14 दिन से 18 महीने तक, ठीक है, 14 दिन के बाद इफेक्टिव होगी और 18 दिन तक जो पिग है उसको इम्यूनिटी देगी अगेंस्ट CSF disease, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज। चलो जब आगे बात करूं तो पहले CSF के बारे में जान लो कि कैसे ये फैलता है, इसके सिम्टम्स क्या-क्या हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ध्यान दो कि it is most important disease of pigs that causes 100% mortality, मतलब अगर हो गया तो पिग मरेगा ही मरेगा, ठीक है। It is also known as hog cholera और पिग प्लेग, ध्यान रखना पिग प्लेग भी बोलते हैं इसको और हॉग कोलेरा भी बोलते हैं, और हॉग कोलेरा ही आपको ऑप्शन में दिया भी हुआ है, अब देख सकते हैं थोड़ी देर बाद, मैं लास्ट में दिखा दूंगा आपको, वरी मत कीजिए, ठीक है। Infectious agent responsible is virus CSFV, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है क्लासिकल स्वाइन फीवर वायरस, ठीक है, इसका ये है ऑफ जीनस पेस्टी वायरस, इसका वायरस का जीन क्या है, पेस्टी वायरस है, in family Flaviviridae that causes bovine viral diarrhoea and border diseases. तो I hope समझ में आ रहा है, बोवाइन डायरिया भी करवाते हैं ये और साथ साथ उससे रिलेटेड डिजीजेस भी करवाते हैं। This disease is endemic in much of Asia, Central and South America and parts of Europe and Africa. तो I hope आपको समझ में आ रहा है। इसके सिम्टम्स देख लीजिए, पहला तो इंटेस्टाइनल डायरिया होता है, दूसरा अगर रेस्पिरेटरी एरिया में अफेक्ट कर जाए तो कफिंग एंड सोर थ्रोट हो जाता है जानवर को। साइकोलॉजिकल लेवल पे एक लिथार्जी आ जाती है, वो भूख खो देता है, lack of appetite was is seen. Nasopharynx में sneezing and mucus will be seen in nose and eyes. Systemic तो fever, weight loss, poor growth, obvious ही बात है आपका जो पिग है उसको एंड में डेथ होनी ही होनी है, इस लेवल पे ये इन्फेक्ट करता है, ठीक है। तो ये ध्यान दो सिम्टम्स क्या क्या है, स्वाइन इन्फ्लुएंजा के सिम्टम्स हैं, ठीक है। अब देखो दोस्तों जो दूसरी बीमारी है वो भी थोड़ी मतलब वैसी ही डेंजरस बीमारी है शीप्स के केस में, लेकिन ठीक है, this time it is in sheep, ठीक है। पहले जो था ये पिग्स के केस में था। तो sheep pox is a highly contagious disease of sheep caused by a pox virus. ध्यान रखना पॉक्स वायरस के कारण होती है, ध्यान रखना दोनों ही दोनों वायरल डिजीजेस हैं, ठीक है।
Sheep pox virus SPV is most severe of all animal pox disease and can result in some of the most significant economic consequences due to poor wool and leather quality. तो ऑब्वियस ही बात है, ये भी हमारी जो इंडस्ट्री है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। The disease is characterize is characterized by high fever, symptoms of pneumonia, acute enteritis. Acute enteritis क्या होता है? ये जो वायरस डिजीज, वायरस है, बैक्टीरियाज हैं, ये आपके इंटेस्टाइन में, मतलब जो भी शीप है उसके इंटेस्टाइन में जाकर के स्वेलिंग कॉज करता है और वहीं पे सेटल हो जाता है, ठीक है। Skin lesions appear particularly in parts free from wool, notably around eyes. तो आंखों के आजू बाजू खूब सारे उसके लेजन्स दिखाई देने लग जाएंगे। Inner side of thighs, under surface of the tail. तो ध्यान रखना, पूंछ के जो नीचे का एरिया होता है जहाँ पे बाल नहीं होते वहाँ पे खूब सारे स्किन लेजन्स दिखाई देने लग जाएंगे, ठीक है। The internal organ such as trachea, lungs, kidney and intestine are also affected. तो इंटरनल ऑर्गन्स को भी अफेक्ट करता है, which is very bad and बहुत ज़्यादा फैटेलिटी है इस केस में भी। The disease results in emaciation and already mentioned frequent deaths of affected animal. It causes mortality of 20 to 50% of animals below the age of 6 months and causes damage to wool and skin in adults. तो देखो 20 से 50% तक भी डैमेज कर सकता है, which is very high number, ठीक है। Disease is transmissible to in contact goats but not to other species of animal. तो ध्यान रखना, शीप में होगा और गोट को भी हो जाएगा, ठीक है, लेकिन ये धीरे धीरे फैलता है और कॉन्टेजियस डिजीज है, तो शीप से शीप में तो होगा ही, एक शीप को हुआ, दूसरी शीप को होगा, तीसरी शीप को होगा, तो इसलिए ये बहुत खतरनाक बीमारी है, ठीक है। चलो अब देखो Sheep Pox Vaccine की अगर हम बात करें तो ध्यान रखना ये live attenuated sheep pox vaccine है। क्या है? Live attenuated sheep pox vaccine, ठीक है। Using indigenous strain was developed by ICAR, IVRI. तो ध्यान रखना दोस्तों कि जो CSF disease जो था जिसके लिए हमने वैक्सीन बनाई है उसमें हमने क्या किया, फॉरेन स्ट्रेन यूज किया है। क्यों? क्योंकि हम जो लैपिलाइज CSF vaccine थी उससे स्ट्रेन निकाल रहे थे, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना, उससे वैक्सीन निकाल रहे थे, जबकि यहाँ पे हमने क्या किया, इंडिजिनस स्ट्रेन किया है, यूज किया है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान रखना, बिल्कुल उल्टी वैक्सीन है ये दोनों और इन्हीं का टेक्नोलॉजी ट्रांसफर किया गया है। The developed vaccine uses indigenous sheep pox virus strain S P P V serine three eight oblique zero zero. दोस्तों ध्यान रखना, ये हो सकता है इस पे भी सवाल यूपीएससी पूछ ले। Recently seen in news S P P V serine thirty eight oblique zero zero is a, ठीक है। तो यूपीएससी कैसे one liner specifically science and tech से बहुत फेवरेट है, ठीक है। साइंस एंड टेक में कभी कॉमेट का नाम दे देगा, कभी कहते हैं डेनिसोवन दे देगा, कभी क्या कहते हैं कुछ कुछ ऐसे मतलब करती रहती है यूपीएससी, ठीक है। And is adapted to grow in Vero cell line, Vero cell line which makes vaccine production easily scalable. I hope ये बहुत ज़्यादा डिटेल में है, No need to go for that much. The vaccine is innocuous, safe, potent and immunogenic, efficacious for sheep aged more than 6 months of age. 6 महीने से अगर ऊपर की एज है तो बहुत आराम से उसमें इम्यूनिटी एंड एवरीथिंग डेवलप की जा सकती है, which is very generic statement. It protects the vaccinated animals for period of 40 months. दोस्तों ध्यान रखना 40 मंथ्स तक के लिए इसको इम्यूनिटी मिल जाती है, ठीक है। और जो आपका CSF disease में हमने वैक्सीन दी थी उसका कितना था, उसका 14 डेज बाद स्टार्ट होगा असर और अप्रॉक्सीमेटली 18 मंथ्स तक रहता है। प्लीज़ आप ध्यान रखिएगा कितने दिनों तक इफेक्टिविटी रहती है। चलिए अब आगे देखें, वे फॉरवर्ड की बात करें तो देखो, these vaccines are the first indigenous vaccine by using locally isolated strains, ठीक है। तो पहली बार ये इंडिजिनस वैक्सीन बनाई गई है जिनमें लोकली आइसोलेटेड स्ट्रेन्स का यूज किया गया है, जिसमें इंडिया सेल्फ सफिशिएंट होने की बात कर रहा है और आत्मनिर्भर अभियान को भी बल मिलता है, ठीक है। कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर अभियान को इससे बल मिलता है। एटलीस्ट अब हमारी जो CSF वैक्सीन और Sheep Pox वैक्सीन है इसमें हमें फॉरेन पे डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा, ठीक है। The agreements were signed on 26 March 2021. The technologies were developed by ICAR, IVRI and commercialization of technologies was facilitated by Agri Innovate India, a company owned by Department of Agriculture Research and Education. ध्यान रखना डेयर के अंदर आती है। डेयर कहाँ है? मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर एक डिपार्टमेंट है और उसके अंदर है आपका एग्री इनोवेट इंडिया, जो कि एक मीडिएटिंग बॉडी है जो कि कॉमर्शियलाइजेशन में हेल्प करती है किसकी, जो इंपॉर्टेंट रिसर्च है बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स के एग्रीकल्चर के उनकी, ठीक है। Both vaccines have been extensively tested by IVRI for safety and potency and has been found to provide 100% protection, which is very good, ठीक है। It is the Hester's endeavor to produce good quality vaccines at low cost. तो ऑब्वियस ही बात है, जिसको, अ, हेस्टर बायोसाइंसेज को ये प्रोजेक्ट मिला है तो अब उसकी कैपेबिलिटी है कि वो कितने सस्ते दामों पे और कितने अच्छी क्वालिटी का ये वैक्सीन निकाल सकती है ताकि जो एनिमल्स हैं उनको इन डिजीज अगेंस्ट मैक्सिमम प्रोटेक्शन मिल सके। और इसके कारण जो हमारा इकोनॉमिक लॉस है शीप में एज वेल एज स्वाइन में, स्वाइन मतलब पिग्स में कम हो, ठीक है, जो इकोनॉमिक लॉसेज है वो कम हो सके। चलिए अब देखिए आपके सामने आंसर ऑलरेडी आ चुका है ऑलरेडी दोस्तों, मेरे ख्याल से आपने ध्यान सुना होगा। तो lyophilized CSF vaccine often seen in news is a hog cholera vaccine. ध्यान रखना it is a hog cholera vaccine. तो देखो दोस्तों ये ध्यान रखना कि इस टाइप के सवाल होते हैं, they are very much factual और अक्सर ये प्रोबेबिलिटी है कि अगर आप ब्लाइंड गेस मारोगे तो इसमें गलती कर दोगे। तो अगर पता है तो प्लीज गो फॉर इट, है ना, बट नहीं पता है तो प्लीज छोड़ देना इस सवालों को, क्योंकि ये बहुत डिफिकल्ट होते हैं अटेम्प्ट करने के लिए, ठीक है। क्योंकि देखो एक से दो सवाल ऐसे रहेंगे जो कि आपको एकदम मतलब पॉइंट ब्लैंक पे मिल जाएंगे कि यार इसमें क्या है, ये तो पहली बार सुन रहा हूँ। बेटर है वैसे सवालों को छोड़ दो। अगर प्रॉपरली पता है कि हाँ इस टाइप का हो सकता है, इस कैटेगरी में हो सकता है, तब तो भले गेस मारो, ठीक है? अदरवाइज इस टाइप के सवालों को स्किप करो, ठीक है? चलिए आई होप आपको लेक्चर समझ में आया है। क्वेश्चन सॉल्व करने की टेक्निक्स जो मैं बात करता हूँ, गेस वर्क से बताता हूँ, किन क्वेश्चन छोड़ना है, किन क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, ये सब समझ में आया है, ठीक है? अगर दोस्तों अगर आपको लेक्चर अच्छा लग रहा है तो please do like us, please subscribe us. इसके अलावा आप प्लीज़ जितने दोस्तों से हो सके उतने दोस्तों से शेयर कीजिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप देखिए नालंदा विश्वविद्यालय जल गया, तक्षशिला डिस्ट्रॉय कर दिया गया और आज तक हमारे पास उसकी कोई प्रतिलिपि प्रॉपर नहीं मिल पाई है, कई सारी बुक्स जल गई। सपोज कीजिए डिसेंट्रलाइज रहता, हर बंदे के दिमाग में रहता, तो हम पीसेस बाई पीसेस भी जोड़ करके शायद उन किताबों को बचा लेते। तो प्लीज़ do share अस, ज्ञान बांटने से बढ़ता है, इसीलिए कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपके मन में कोई डाउट हो, किसी भी तरह की शंका हो यूपीएससी से रिलेटेड, कोई भी एग्जाम से रिलेटेड, यूपीएससी भी कई तरह के एग्जाम कंडक्ट करवाती है, एनडीए और बाकी सारे, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। इसके अलावा हमने सी सेट कोर्स एक लॉन्च किया है, आप उसके कुछ सैंपल वीडियोस भी यूट्यूब में एक अलग प्लेलिस्ट बना के हमने रखी है, वहाँ पे देख सकते हैं। Please go there, watch it, क्योंकि CSAT is also a very big pain point. मैं ऐसे ऐसे पर्सन से मिला हूँ, ऐसे ऐसे स्टूडेंट से मिला हूँ जिन्होंने सी ए पी एफ सोचिए पूरा निकाल दिया, लेकिन तीन साल से यूपीएससी का सी सेट में परेशान है, ठीक है। तो इसको किसी भी हालत में आपको हल्के में नहीं लेना है और go for the CSAT as well, मतलब इक्वल वेटेज रखना दोस्तों, क्वालिफाइंग ही कभी कभी रोक देता है हमें, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन आपके साथ नहीं होनी चाहिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, till then please do keep reading, keep revising and keep practising. Bye bye and thank you.